हाँ जी दोस्तों कि मैं तोड़ा हाल बुराई होना क्योंकि कल पेपर है इनना सारा सिलेवर्स पे आया ते एन मुवेंट ते तोड़ जड़ा पेपर कैंसल होया ओ दुखता लागी है हुन इनना सारा सिलेवर्स एक दिन चेकदा कम्प्लीट करांगे इस वीडियो बेच आप आप ट्राइ करांगे कि बहुत इजी तरीके ना सिलेवर्स कम्प्लीट कर ये बज़ दो पेपर तुसी हुन सिलेवर्स देखो इनना जादान तोड़ा आ कुछ हाल होया होना सिलेवर् देखो इस वीडियो बेच सेम तोड़े हाल देनाल मिल रहा है कि कोछ समझ नहीं आ रहा है की होया होना ताड़े नाल देखो इस वीडियो डिकेटेटेट टो माइ स्पेशल स्टुडेंट्स जड़े के बहुत जाल हाड वकिंग है एंड पूरा स्लेवस पनना चांदे यहा है सो अपा पूरा स्लेवस कवर करांगे बहुत ही शौर्ट तरीके नहीं थाकि थानों याद भी रवे सो लेट्स स्टार्ट हर एक चीज कवर करांगे इस वीडियो बेच ट्राइ करूंगा मैं ठीक है ताकि तो हड़ा हर एक पेपर मतलब पेपर चंगी तरह टाइम ठोल गए पामे कित्मों भी आवी पूरा चैप्टर कम्प्रीट हो जबी ठीक है सो बच्चों जी में कितानों पता है कि साड़ा माइंड पैरागराफ का टी याद रख दाया है जिरे पॉइंट सुन देना शिती याद कर लेंदा है ठीक है तो जी में कि पहला चैप्टर है हसन अटेंडेंस प्रॉब्लम ये तो विच देखो 15 पॉइंट्स विच पूरा चै कि तरह करके दिखा रहे हैं देखो सब्चर जी में कि हसन अटेंडेंस प्रॉब्लम है वो देखो फॉर्स पॉइंट की लिख्या है कि नरेटर आप दिस स्टोरी चैप्टर इस सुदामूर्ती पता लाग गया कौन है सुदामूर्ती सारे नों पता ही होना है अपर फास्ट कर दे रिवीजन ठीक है अपने को टाइम है नहीं सेकेंड देखो ही टॉट कॉंप्यूटर अप्लिकेशन अर्ड़ कॉलेज इन बेंगलोर थर्ट पॉइंट वन अफर स्टूरेंट वस हसन ही वाज टॉल हैंसम बई विद गुड मेमरी बट ही वाज इरेगुलर इन अटें थे दोरान ही मोश्टी मॉस्टी कॉलेज अटेंड कारदा हुए जिस करके सटनाइन फॉइंट अज़ी कि दा मीटिंग एंडीड फूट लेसली सो बच्चे कोश्चन तानो हर एक पॉइंट दा कोश्चन बं सकता है ठीक है कि जड़ा मीटिंग फूट लेसली क्यों अट लेंदा सी ठीक है वो स्कूल विच कदो दिख़दा सी डूरिंग क्लास टेस्ट एन एक्जाम्स ओके सो नेक्स देखो ओ इरेगुलर लेंदा सी ओ कितना दा सी गा दिखावट कितना सी स्टार्टिंग वेचे टॉल हैंडसम और गुड मेमरी सी ओके सो किते पढ़ रहा सी गा ओक कम्प्यूटर एप्लिकेशन इन एक कॉलेज एक बैंगलोर ठीक है बैंगलोर विचे पढ़ रहा सी टीचर दे नाम की से सुधा मरती ओही इस चैप्र दे नरेटर है बहुत सारे कोश्चन ताड़े इथो बन जान दे इस सारे पॉइंट्स लाड़े क्रेक्टर स्काइच मीक करन बेच हेल्प करनगी देख्या कि नाए इजी है ना तो ते आना देखो इस वीडियो ने अपने फैंड ना हुनी शिर कर दो अपा देखो टैंथ पॉइंट्स ते जानने है कंदे according to hasan hard workers were nerds एक पॉइंट फैड बी कोश्चन आ ना के who was who were nerds according to hasan कौन सिगे उच्छों वही सिगे की कौन थे hard workers एक मिट पेनी flight mode लात रहा है तो कि मैसेज जानदे रहने है ठीक है स्टो ना आवे ओके स्टो लेस्ट टार्ट उस तबाद देखो 11 किंदे after many years he met the narrator कुछ साला बाद पास ओट हों तो कुछ साला बाद ओ नरेटर नू मिल या 12th point का he was 35 years old and plumb with a bald head ठीक है तानो question आना कि किन्ने साल था सी जो तो नरेटर नू मिल या 35 साला था सी गा and कितना सी गा ठीड़ बार आ गया सी ठीक है bald head सी तो तेर मा he had a CD in hand उदे hand वेच की सी question आना था नू what is in hand ठीक है उदे hand वेच की सी CD सी गा क्योंकि वेच सेल्समें सी गा CD दा 14th point he was doing a small job of selling high school software high school software the series बेज़दा फेटर सी गा and 15th point is the last the narrator advise him to be positive and start life with a new hope okay so बच्चे जिना बच्चे ने पढ़या होना ही points बहुत थाड़ी helpful होई गे उन्हें तानों पते लागया किस थाड़ी help कर रही है हरी question एदे वेचे होंदा है जिमें कि आपा देखो question जोड़े most important questions है ओ भी cover कर देए जिमें कि देखो पहला question आगया है कि why was hasan not noticed by the teacher because हो irregular निंदा सिगा ठीक है देखो answer कि आ रहा है hasan did not attend regularly class regularly he was present in a college only time to exam सारे यह points है देखो अपा points है किते हैं कि but he was irregular in a class and he attend college mostly during the exam or test that's why हो not present ठीक है he was not present सो पतला आगया सो बच्चे आप 15 points कर लो चंगी तरह ठीक है ताड़ा chapter cover है इस तरह आपा हर एक chapter नो cover करांगे इस time ओके सो next देखो बच्चे next second question भी देखो इस तरह तुसी बनाऊंगे कि why was hasan parents called to school क्यों call किता गया because he was irregular in the college ठीक है वानता ही नी सिगा that's why so next question है कि why did parents teacher meeting end fruitlessly हूनी आपा किता है कि दोना बच्चे कोई उदी responsibility नहीं लिया देखो points है गे नहीं साथे कोई थे देखो both parents did not take responsibility that's why meeting ended fruitlessly समझाया बच्चे points किने importance है important है so next question भी दे बनना कि कि जो मिले किने सालां दा सिगा देखो describe the physical appearance of her son when met his teacher after survival year ठीक है कुछ साला बाद जो मिले कि दा दा फीजिकल appearance ही 35 years हो गया bald सिगा fat थोड़ा मोटा हो गया सिगा so modality dress सिगा उस तो बाद है कि why did hasan started living separately ओ सेपरेटी रहना क्यों स्टार्ट की ताज गया क्योंकि ओदेखा parents ने कहता है ओ बोर होगे सी मतलब कि hasan did not change his bad habits in the college even after joining job job join करन तो भी मतलब कि ओने bad habits नहीं शट्ट रहा he remained irresponsible his father fell up fed up of all his and asked to leave us separately ठीक है ओदे फादर ने कहा कि तो अलग ही रहा है जदो आपा character sketch देखे देखो सारा character sketch ओई 15 points नो add करके बनाया गया है एक बारी वीडियो ने पाउस करो and चंगी तरह रीड कर लो इसे तरह जद तुसी देखूंगे कि theme of this story की है same बच्चे same ओई points है जो कि साथ 15 points है ठीक है theme of this story बस तुसी कुछ लेना है दे बिच एड करना है the theme of this story is that hasan must attend their class regularly he helps them to gain knowledge ठीक है thoughts that become successful in knowledge so if they not regular ठीक है lack of knowledge fail in life ओही points है बाकि तो start हो जान दी ओधी fail story ओही सारी story चिपका देनी है and तुसी last line तुसी यह लिख दरना है कि story सानो की सिखांदी है story देखो बच्चे की सिखांदी है the story the story teaches the value of discipline and time in life यह point लिख देना है good बाकि सारी ओधी story लिखनी है दे बिच भी so पहला chapter तुसी किना easily clear कर ले है and बहुत questions तुसे attend कर ले मतलब तनों समझ लागया होना है so next देखो बच्चे दूसरा chapter जड़ा है साथा March King so March King बिच्चों तरड़ा जड़ा characters कर जाओंदे chances है काफी ज़ादा so देखो इदे भी 16 points है 16 points कर ले है position answer तुसी सारी कर लोंगे 16 points नो read कर दे है तानों चेंगी तरह मैं समझा देना है बाकि इस से बिच्चों नहीं कर आँगे तो इसी आप भी कर लोंगे so देखो बच्चे पहला question है the writer of this story is KL Backlis ठीक है जाद रखो कौन है story? March King दा KL Backlis ने लिख्या है second point the story is about John Philip Sosa ठीक है John Philip Sosa सी ओदे बार यह story है okay third point when he was child he wanted to become a magician सानू question ना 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 की की बनना चौंदा सी जदो चाइड सी गा की बनना चौंदा सी magician जाद रखो ठीक है fourth point he started attending music school at the age of seven और किन्ने साल दा सी जदो उन्हें music school attend करना स्टार्ट किता seventh age fifth point है Mr. Isbuta was his teacher कौन सी teacher पुसंद का दा सी seven he got into trouble because he played baseball on the day of concert जाद रिखो सानू आ देको question दूसरा नाली देख लेने की उन्दा है why did he get into trouble ठीक है because देखो एदा answer वही point आना जो सार जासे point पड़ा है same देखो किन्दे he played baseball whole day of the day of concern ठीक है and forget to get ready of the dress to ready ठीक है so he क्यों मतलब question साथा सी का why did फिलिप get into trouble on the day of concert concert वाले day वो trouble वेच क्यों है same eye point उसी लेख देना है he got into trouble because he played baseball on the day of concert and forget to clean his dress eighth point है का his teacher's wife ओधी teacher's wife जोने missis इस पुता सी gave him a clean shirt to wear उसने पैनननो clean shirt देता की दा उदे husband दा जो कि उदा teacher सी गा mister is put ओके उस तो बात की हो है ninth point देखो कि जो तो teacher ने shirt पाया as the shirt was loose क्योंकि उपड़ा सी लूज सी ठीक है large भी लेख साथे देख सी fell away ओड देख गया the concert was flop show ठीक है so concert flop हो गया 10th point है उस तो बाद उन्हें की किता he started working in a bakery उस तो बाद उन्हें बेकरी बेच कम करना स्टार्ट कीता ते बटो बेकरी तो पसंद नहीं कहादा सी starting तो music पसंद सी इस करके he did not like job ठीक है as it was very tiring क्योंकि वो tired हो जान दो सी यूँकि लाइक ही नहीं कहादा सी न उन्हों so barma point है गा then a circus leader asked him to join a circus as a musician फिर जाके बेकरी तो बाद कियो है कि उन्हों circus leader ने किया कि तो circus join कर ला तो उन्हें music बजा musician बजा so उन्हें join कर लिया उससे बाद 13 point है गाद circus was running near pensilvania जो भी है पैंसिलvania so एक question ता नहीं आना कि किते हो रहे से और खानेमा इजाद कर लो कोई चकानी है so चौदमा पॉइंट हागा Susa served as a band master of five different president जाद रखे हो एक question आना कि किन्ने different president लिए किता से five different and उन्हें किन्ने marches लिखे और पंदरमा पॉइंट हागा he wrote more than hundred marches जाद रखे हो उन्हें 100 marches उन्हों compose किता से ठीक है and 16 point he was known as a march king ठीक है उसनों बाद हो march king बढ़े है so बच्चों एतनों देख लो तुसी किन्हें easily question बना सागते है आही 15-16 points तो इन्हों चेंगी तरह आही हो अपतानों समझे लागया हो chapter बेज की सी John Philip Sousa सी उन्हें 7 जद छोटा सी गा musician बना चौन्दा सी 7th age उन्हें स्कूल स्टार्ट कीता Mr. Sputha उन्हें टीचर सी उन्हें बेसबॉल खेड़ना पसंद सी जिदन उन्हें कंसर्ट सी बेसबॉल खेड़ना रहा गया so उन्हें टीचर ने उन्हें एक शर्ट दिती शर्ट बढ़ा सीगा लूज और डेग गया ठीक है ते जड़ा कंसर्ट सी फ्लॉप हो गया कंसर्ट बाद बेकरी बेच लाग गया जो क्योंकि बेकरी लाइक नहीं कर दा सी इस करके वो टायर हो जंदर से सो उन्हें फिर सर्कस जोइन किता सर्कस बेच्चों की मुजिशन बढ़े हैं तो मुजिशन पैनली सी ली वालियां विच्छ हो रहा सेगा सो उस्तों बाद जो पर सूजा ने फाइब डिफरेंट प्रेजेंट लई और बैंड मास्टर बढ़े सर्कीता उस्तों बाद उन्हें सो मार्चेज हंडर्ड सो मतला हंडर्ड मतला सो ने मार्चेज लिखे की यह कंपोस्ट कीता एंड ओर नौन अज़र्ड फेमस के देली बढ़े हैं मार्चिंग ली ओके तो इही कोश्टिन देखो बचे आ सारे कोश्टिन एक बार रिपी रिए इस टॉप कर गें पड़ो देखो आहीं कोश्टिन जैंड आहीं 16 पॉइंट जैंड आई ओप तानो सम्झे लागा चैप्टर बेच की सिगा चैंगी तरह सो क्याक्तर स्केच बेच भी ताड़े एही पॉइंट्स आने हैं ठीक है 16 पॉइंट्स ओनली सो नेक्स्ट बचे देखो इस थर्ड चैप्टर था नो पता है कि यह थिंकिंग आउट ओफ द बॉक्स लेटरल थिंकिंग उन लेटरल थिंकिंग बचे नो सम्झे नहीं था कि जर्ट 21 पॉइंट्स करना क्योंकि द्विचे दो स्टोरीज कंदे है तो दो स्टोरीज करना जुरूरी है देखो बचे फार्स्ट पॉइंट है गा फार्स्ट कह रहा है कि दचैप्टर इस एन आर्टिकल एक आर्टिकल है अडप्टेट फ्रॉं इंटर्नेट फो इदा पार्टिकल ले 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 आए थिक है उसा दूसरा हैगा point कि Edward D. Bono gives his notion of lateral thinking तो question तानू आणा कि किनने notion देता है lateral thinking दा Edward D. Bono ने ओके so third point different kinds of thinking is a creative thinking lateral thinking यह इन्दा different kind of thinking यहने creative thinking भी कहा जानता है मुझें सु टो टोरिय स्टार्ट हुं थे दहुग दो स्टोड़िय। यह आनो समझें ऐफूर्स स्टोडिया। एफ,bab एंट इभर स्टोड़िया। भॉटर्टर ना मैरिज खराना चाहूंता सिघा ओके सो सेवंथ ही सुजेश्ट एक क्लावर प्लाइन उन्हें कि ख्लाकी वड़ा एर्थ गेम उन्हें के पेवल गेम खेडना शुरू किता नाइन दग गर्ल है टू पिक वन पेवल फ्रॉम धराना शिका ठीक है उन्हें भी चक लेंदी था वदा ब्याब जाना सिका ठीक है जिए वाइट चक दीता उनने करजा ओधा माप करदाना सी तो 10th point दे हो गेंदा इफ शी पिक्ट ए वाइट पिपल जो वाइट पिपल चक लेंदी ए पेबल चक दीए शी नीड नॉट मैरी दा मनी लेंडर उननों ब्या करांदी भी लोडनी पहना सी ठीक है एन उदा करजा भी माप हो जाना सी उद्याने क्वेर पिपल आता होंदा है कि वट वाइट अपन इस शी पिकड़ अप वाइट पेबल चिक है इन इवी पिच पिकड़ पेबल जो ओद ब्लाक पेबल मेरी धा मनी लेंडर त्टीक है यो ब्लाक पेबल चक लेंदी तो उन्हें मनी-लेंडर देना ब्या कराना सो बार मां पॉइंट की यह है कि he put two black pebbles in a bag ठीक है जोड़ा moneylender से उन्हें दो black pebbles ही पा देते उन्हें कोई तर ब्लाक चक्कू की एक चक्कू के मतलब यह हो जाना है सो कोड़ी फसगी सी उन्होंने की कीता देखो केंदे the girl pick one black pebble and quickly drop it on the ground यह थे कि बहुत सारे पेबल स्पैसी ब्लैक काले वाइट से उन्हें एक चक्क्या थे सड़ दिता सड़ दिता हो दी विचे मिल गया पने लगा केड़ा है बट जदो हमने बैक खोल के देख्या बैक खोल के देख्या ना only a black pebble was in the bag ठीक है बैक विचे देख्या सिर्फ ब्लैक ही रह गया क्योंकि दो नो ब्लैक से एक ब्लैक रह गया पता लाग है कि जड़ा उन्हें चक्क्या से वाइट होना है ता यह ब्लैक रह गया बैक विचे इस तरह कोड़ी ने अपने creative thinking यूज़ करके different kind of thinking यूज़ करके अपना डैडी दा करजा माप करवाया सी समझ लाग गया होना है ठीक है so 15 पंड गंदे the girl did not have to marry money lender so next देखो बचे 16 पॉइंट जड़ा है इत्तों तो अटा second story start हुंदा है कि Thomas was a millionaire Thomas जड़ा सीगा who was Thomas Thomas was a millionaire ठीक है और millionaire सी 16 17 पॉइंट he borrowed loan of 5000 डॉलर जाज रख्यो किने 1000 डॉलर दा loan ले से उन्हें 5000 डॉलर 5,000 डॉलर 18th point he gave his Ferrari car as security उन्हें अपने Ferrari car security राख देती 19th he returned the loan after two week question जाज रख्यो तू वीक बाद उन्हें return कीता से गा okay 20th है गाया कि he paid interest of 15 डॉलर उन्हें 15 डॉलर दा interest पे कीता यह भी question आंदा हुंदा है and carry parker important question आज आंदा हुंदा कई बारे कई बचन नहीं पता लादा यह point ठीक है क्योंकि यह बहुत ही odd points देगा so carry parker जो जो भी है introduce day night matches and colorful clothing in a cricket चार्ज रख्यो एक question ना दा हुंदा हुं introduce day night matches in a cricket कौन सी carry parker okay so बच्चो इसे तरह थाड़ा इस chapter बिचो एक question main बन दा है कि letter thinking the theme so theme बच्चे ही है कि creative thinking बदर thinking differently letter thinking is a thinking differently एक कोश्य है so बाच मनी लेंडर एन्मी लेंडर दी सोड़ी चेप देनी है so बस आई है थाड़ा chapter clear हो गया देख्या आप प्वाइंड दी मदतनार किना easy कर सकते है chapter नो so next देखो बच्चो फो चैप्टर इस रोबोट्स एंद प्यूपल ठीक है रोबोट्स एंद प्यूपल वेचे की यह देखो फॉस्ट पॉइंड इसाक ऐसी मूब इस दा आउथर आप दे चैप्टर second a robot is a mechanical device robot are useless in imaginative and creative jobs तानों question आंदा हुंदा है कि where are मतलब कि चड़े ओ रोबोट्स हा वो कित्थे useless है so कित्थे useless है imaginative and creative jobs मतलब कि उननों जो feed के ताव ही काम करेंगे क्रेटिया आप खुलतर नहीं सो सकते है नहीं imagine का साथ यह तो फेल हो जाना दिया ठीक है okay fourth point some jobs are dangerous for human beings कुछ jobs है जो की इंसानली मतलब की dangerous है एक कोशनत थानों आदा होंदा है तो देखो किड़े jobs है और jobs है working with the mines chemicals explosive and dangerous jobs are dangerous jobs working with the mines mines देना लगाम करना chemical explosive एक यह साथे dangerous jobs है जो humans लेए six point करना robot can be used for dangerous job so robot dangerous job ली उस करो बस seventh point with every invention some job are lost यंदे हर एक invention जिदा हो रहा है उदे ना कुछ jobs the lost होई रही है और विजदे को सब्सक्राइब ना पॉइंट लेखे होना ने कि इदा invention of autumn oil जिदो कार्स बगएर आए इदेना किड़े jobs दी लॉस होगी साथे involving horses ठीक है मतलब कोड़े ना पहलना चल दे से ना कोड़े गड़ी तो ना पता ही है उदेना उदे losses होगे बट कहिंदे है की बट new kinds of jobs are manufacturing जिमें की new jobs भी create होई है जिमें की tire manufacturing ठीक है garages repair jobs oil well drillings ठीक है वर also created तो कई jobs create हुन दे तो कई lost भी हुन दे है कोड़े कोशन आदा हुन दा की ओटो माइल दे करके केड़े jobs create होई है ठीक है केड़े jobs create होई है तो यह भी कोशन आदा हुन दा की केड़े jobs loss होई है involving horses loss होई है तो यह create केड़े होई है a tire manufacturing garages ठीक है repairing jobs, repairing jobs, oil and drillings वाले उस तो बाद बिच्चे देखो 10th point है गा the factory where cars are made is called an automobile factory पता लागी क्या automobile factory के नुक है है जिते car made हुन दे है question आना की what is automobile factory so where cars are made 11th point in the future children should be educated using computer and robots obvious है कि future विचे दी होना उन्हें भी होई रहा पर फून तो पढ़ रहे ना that's called computer 12th हैगा computers are very good at solving mathematical problems obvious है calculator use करी रहे है थर्टीन पॉइंट but human brain is more creative and imaginative so दोना विचे केड़ा जाद बेस्ट है human brain obvious है because human are made robots ठीक है so robots दा दीवता असी है okay so is safe 13 points से ताड़ा सारे questions हा बच्चे हो ज्यादा टेंशन नहीं लगना theme सारा होई basis है एक पर चंग इतना पढ़ लो वीडियो stop करो तेन देख लो okay so next आंदे आसी 15th chapter so 15th chapter is on giving advice so बचे इस chapter दा बेस की है कि कोई किसे तो advice लेना पसंद निकारता ठीक है so ओई chapter बेस देख दें किया है so 14th point है दे फर्स्ट पॉइंट करेंद है author of the lesson is जोसफ एडिसन on giving advice advice तो जाद रखो जोसफ एडिसन है advice एडिसन इस तरह थोटे जाद हो जादा है second point है people do not like receiving advice कोई बंदा advice से रसीव करना पसंद नहीं करता है चीक है third point they think that they are being treated like children or idiots so question आणा कि कोई क्यों नहीं पसंद करता क्योंकि वो they think they are being treated उन्हों कोई treat कर रहा बच्चे दे तरह जाए इडियर समझ रहा है उन्हों करके उपसंद नहीं कर देखो इन्हों advice देखे ओके सो फॉर्थ पॉइंट है different writers different writers methods of giving advice are best chosen word, poetry, short stories, verbs and fables so different writers ने की use कीता है किसे नो advise करना है एक question दानों आना है so it answer किया है chosen best chosen words, poetry, short stories, proverbs and fables so इना विचो fable is the best method so अगला point ही है कि according to writers fable is the best method of advising so question थानों आना what is the best method to giving advice किया है fable ठीका है जिना का पर पिछली story पढ़के है इसी है, oh ही वाली story नो fable केंदे है story पढ़के सी ओदे विचो सिख्या लेने है, सिख्या करके इसानों लगदा कि कोई इसानों ही समझा रहा है so पंजमा point है, हो गया शेमा point है the message of fable is a moral ठीका है, फेवल दी message की इन दा है, moral हुंदा है so 7th एथ हो एक story जूरू हुंदी है, ओदे विचाएगा कि 7th point कि सुल्तान मेहमूद वाजे prison empire, जाह देख्यो, पर्शियन बचे लिए सुल्तान मेहमूद वाजे पर्शियन इंपाइर, जाह देख्यों कि सुल्तान मेहमूद कौन सी पर्शियन इंपाइर सी गा 8th point, one day he and his wajir were passing through a jungle एक दिन ओ और और वजीर, जंगल विच पास हो रहा है सी जंगल विच हो two owls are sitting on a tree, दो owls tree ते बैठे होए सी, कुछ गल्ला कर रहे होने है then wajir presented that he knew the language of birds, बajir ने इतना प्रेजन किता को उन्हों birds दे language आन दे है 11th, he said that owls are fixing marriage of their children, जड़े उलु है न, ओपने बच्चे दे marriage fix कर रहे है, उन्हें क्या अनू राजे नू the father of son of all, जड़ा उलु दा डैड़ी सिगा, मतलब मुंडे दा डैड़ी, वो कहनदा कि मिन्हों demanded 50 roonard village in dory कहनदा मिन्हों जड़ा देहेज बेचना, 50 roonard मतलब बरवाद होए देश चाहिए, विलेज चाहिए, 50 बरवाद होए, चीक है ते father of the daughter of all, जड़ी कुडी वाले सिगे, वो कहनदे बलकुल, चीक है, तानने 50 के सी 500 दा माँगी वाव, उन्हें जस्ट 50 दा डिमांड कीता सिगा, ये 500 देन लगे होए सिगे, चीक है So, 14th point है, at the end, Sultan built the village and town, which he had destroyed, Sultan ने जड़े भी विलेज डिस्टोई कीते सी न, उन्हें दुबारा उन्हें बनाता So, दिविच इतना सिखा न, ये old जड़े सिगे, वो तो सुल्तान बारे गलक है, क्योंकि जित्थे भी जंदा सी, सारे विलेज टा जिंदा सी वो गे न, तो 50 के मंग रहे है, जितना तो साथ सुल्तान हैगा, तो इन्हों 500 दा मांगी इतना सिखा So, बच्चों, इस थीम नो स्टॉप करके पढ़ लो, वो ही पॉइंट से, बस, नथिंग इस, साथ हैगा, ये भी सीम चैप्टर है, ठीक है, ओन सिंग प्लीज, सम्थिंग, थोड़ा देखो, इदे विच की जाना है के इन्दे की, ऑन सिंग प्लीज अपाद, दा ओथर ओफ दा लेस्न, इज एज गार्डिनर, ऑन सेंग प्लीज की ने रिखा है, एज गार्डिनर ने रिखा है, ओत वाद सेकेंड प्लीज, तो ऑथर तेल उस, इंपोर्टेंस ओप प्लाइटनेस इन लाइफ, ठीक है, Lyftman threw a passenger out of the lift, for not saying please, लिखनेね¿ में पैसेंजर नो बाहर सोड़ दा क्योंकि उन्हेंए प्लीज ने किया सगा, क्योंकि उन्हें किया सेगा, 14th point, Lyftman was fine for this, लिखने में नो fine किता गया, पंजमा bad manners are not a legal crime bad manners legal crime तर नहीं है but bad manners are spoil our life अपनी life नो खराब कर दें दी है 7th है words like please and thank you make life easier question आना कि what make our life easier so words like please and thank you 18 points author praise the bus conductor एदे बस conductor सी बहुत बढ़िया सिगा so एदा साथा character sketch आना है ठीक है so देखो bus conductor जा character sketch important है थोड़ा so बच्चे बस conductor जड़ा सिगा एक बड़ी पढ़ लें देखो bus conductor was a very cheerful and kind man he full of patience he never got angry he spoke he spoke very nicely he always tried to make his passenger comfortable ओपने passenger नो हमेशा comfortable बनाना सिगा he was like a son to elders जड़े elders है मतलब की बुड़े लोग उना ली सन सी father सी बच्चे आ लई he laughed with young जड़े यंग परसन से उना ली हास्वी लेंदा सी he was very kind and blind he was very kind with the to the blind handicap he was very kind okay so बहुत easy है once a writer got forgot his purse जो जो राइटर फॉर्गेटर अपना पर्स पो लगी ची करे he was unable to मतलब की writer पो लगया सी करे he was unable to buy a ticket जो ticket नहीं खरी साथा सी the conductor did not behave rudely उने बिल्कुल भी rudely behave नहीं कीता and he paid for writer's ticket and उने पैसे देते ticket खरीत के उनों खोद देता सी so some other time conductor tempt the writer's footly by mistake in a bus so he apologize apologize with the writer politely he was always full of good manner he set a good example of behave properly at a work place so था नहीं पता लागी कहा था ची कहा स्क्रीन शॉर्ट लो हो चाहा है कितना जाल कर लो finally बच्चे सी 7th chapter ते पहुंच गे है जो कि most important chapter था साथा the story of my life the most important chapter so बच्चे फॉर्स्ट पॉइंट हा the story of my life is written by Helen Keller ठीक है Helen Keller जाल लिखे हो बहुत ही बधिया writer सी उने ही लिखे है so second है the story of my life is her autograph ठीक है उनने खुद लिखे है वाली story जीसे पड़न लगे न है Helen Keller ने खुद लिखे है so इत्थों स्टार्ट हों दियो इत्थों स्टोरी देखो केंदे कि she wrote it at the age of 22 22 years ठीक है so 22 सालाँ दे उमर विच्टों ने story लेकर देती है अपने कहानी उस्तों बाद केंदे fourth point करा Helen Keller become deep इत्थों दे story शुरू हो रही है त्याना समझो एक ही चैप्टर है बच्चे so first point किया कि देखो fourth Helen Keller become deep and blind deep and blind होगी at the age of 19 month because of fever और बुखार दे करके 19 month दी सिखी जो दो ठीक है डेर्ड का सालाँ दी ओदो ही होगी deep and blind होगी deep मतलब मतलब dump deep मतलब bury and blind मतलब दीखना ठीक है मतलब अन्नी होगी ठीक है जो भी होगे करेख चलो सुन्डो बस ठीक है उस्तो बाद देखो बच्चे की होगा इतना दी story शुरू होई 19 साल दी उमर वेच deep and blind होगी उस्तो बाद किन दे age of seven years ठीक है जो दो साथ साल दी सी ओपने टीचर नो मिली इतनो बच्चे दो करेक्टर स्कच शुरू हो रहे है त्याना लाइन पड़ो ठीक है एतनो तानो Helen Keller अव दी टीचर दी दोनो करेक्टर स्कच इतनो ही मिल जाने है ओके उसतो बाद एट थे गाया दो फोर्स्ट वर्ड ही लेर्न बाइ फिंगर प्ले डॉल तो जादे को उन्हें फोर्स्ट वर्ड किड़ा से कैसी डॉल से कैसी ठीक है डी ओ डबलल नाइन्द फोर्म दा बलाइन चिल्टर अफ परकिन्स इंस्टिटूट ठीक है उसनो डॉल मिल जा ठीक है एक बलाइन चिटर जो की परकिन्स इंस्टिटूट वे थी उसनो टैंथ पॉर्ड वाइल लर्निंग शी गॉट अपसेट अन ब्रॉग दॉल ठीक है उसी खन वेले अपसेट होगी देना डॉल नो तोड बता तो इलेवन पॉर्ड हैगा सी अपसक्ड कोसिन तो पाणा के वेल हॉष ने की सिख्यु सी आख मेरों सी उनने वर्ड सिख्या वाटर आज कि एनन्न वायिन प्ले गुल अग olduğunu हँ वेल हउष य lamp data ठीक है उनने बहुत एक ग्रेट डॉल प्लेगी ता वच्यों इत्थों ताड़े दो दो क्रेक्टर स्केच इए जित्व हो फोर्थ पॉइट तो लेकि ठाटीन पॉइट तर दो दो क्रेक्टर स्केच कबर हो जांदे दोना ची थीम ही लिखना है इता थीम भी आणा है थीम भ पॉसिवल इफ वन इज डिटर्माइड ये तुछ लो तो कुछ भी इंपॉसिवल नहीं है ठीक है तो एही पहली लाइना दो स्टोरी गिवस दा आइडिया था नथिंग इस इंपॉसिवल इफ भी वर्क हाड एन बेचो दी स्टोरी है जो भी पॉइंट साप लिखे होई है ठीक है सो हेलन के लर्ड दी स्टोरी बेच भी किया जाना है जे दे टीचर दाया तो दे बेच भी सीमी लिखा देओ चीक है गुड़ फोर्थ पाइंट लेगो 30 सो नेक्स चैप्टर ते अपर पहुंच गहें एर्थ चैप्टर जो के साड़की है टू जेंटलमन आफ वरोना हा चीक है वरोना So two gentlemen of Verona देखो कौन है दो बच्चे है Nicola and Jacob देखो first one है The author of the chapter is A.J. Cronin Second The author visited city of Verona with his friends Third He met two boys who were brothers ओ दो boys नो मिले जो कि brother ही सी Fourth The elder was Nicola and younger was Jacoppa चीक है So Nicola सी वबड़ा सी गया and Jacoppa जड़ा सोटा सी गा चीक है उस दो बाद बच्चे Fifth point है They were wearing dirty dress ओ गंदी कपड़े पाई सी उनने Sixth point They were selling strawberries when they first met author जो पहली बार मिले है सी की बेच रहा सी strawberry बेच रहा सी गा Okay Seventh point The author bought their biggest basket of strawberries उनने biggest basket मता टोकडी खरीद ले ऐसी Eighth point They guide tourists sold all newspapers and fruits publish shoes etc for money ठीक है So बच्चे अता नो question राना को की की कर दे सी money लई So की कर दे सी गे और tourist नो guide कर दे सी गे old paper sold कर दे सी newspaper fruit बेच दे सी गे polish कर दे सी shoes लूजनू Okay So ninth point है का They were saving money for their sister treatment So क्यों काम कारे सी अपनी sister ले उसी sister नो की होए सी का पहला होदा name देखो पहला tenth point है का Their sister name sister's name was Lucia Lucia कान सी दोना बच्चना थी जेट दोना बच्चना थी जेट दोना बशाइ सी होदे सिष्टर सी And तान नो most important question बनना दा की She wanted to become a singer ठीक है Lucia की बनना चांदी सी की Singer बनना चांदी सी ठीक है एन अगला है गा शी वास सफरिंग फ्रॉम ट्यूबर क्लॉसिस जाद रिखे था नो कोश्चन आणा की लूसिया नो क्यों है सिगा क्यों है सी किस चीज़ तो सफर कर रही सी ट्यूबर क्लॉसिस तो सफर कर रही सी 13. their father as a well-known singer had been killed in war और फादर बहुत बद्या सिंगर सी गा ठीक है ओ वार बेच किल होगे सी कुश्चन आणा हो थी फादर कित्दा मरी ठीक है वार बेच किल होगे ठीक है उस तो बाद 14. their home was destroyed in war और कर भी वार बेची लड़ाय मतलब जंग बेचे ओगे खतम होगे उस तो बा guys took the author to Patella ठीक है and 16. the woman at the villa was a nurse जड़ी woman in villa बेची कौन सी नर्स सी okay so this 16 points are very helpful for तुसी दोना दे character sketch भी लेक्सा देना points तो and ताट थीम आप दी स्टोरी भी ता नहीं तो पता लगी कोना एक लाएं तुसी theme बेच की add करना है कोईना ने लिखी नहीं है so he here कि theme की है कि दोनों मतलों क्यार बहुत प्यार करते से लिए नहीं अहां देखो so two boys give us a message of love hope and kindness that's the theme of the story वेचे थीम ता आना नहीं character sketchy आना two boys दे so we points उसी लेखे देने है कि two brothers निकोला जोकोपा ठीक है ओदे वेचे जड़ा निकोला सी और एल्डर सी और जोकोपा जड़ा सिगा और यंग सिगा so this is ninth chapter अपा जल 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 कर दे हैं बहुत जादा लेट हो चुकी है ठीक है वैसे मेरे को वाइफाई है मेरे डाटा ही दो जी भी यूज करना है नो अप्लोड करना ली so first point है गा the author of the chapter is a Christian Bernard बचे इन celebration of being life chapter दा मतलब किया अपनी जड़ी असी जी रहे ना इन भी celebrate करना है so first point है the author of the chapter कौन है Christian Bernard second he was a South African surgeon ओ सर्जन सी डॉक्टर ही सी का third he designed artificial heart valves fourth one day he and his wife met with an accident एक देन ओ और और दी वाइब जा रहे सी एक्सिदेंट हो गया next guy his 11th ribs were broken and got a cut in lungs sixth point his wife shoulder was fractured okay seventh point doctor Bernard brothers died dead with a heart problem ठीक है ओधा brother मर गया उस तो बाद 8 गेंदे बरनाद remember his two child ठीक है patients who he called mechanic and driver बच्चे जदो एक्सिदेंट हो ऐसे ना तन्हों पता ही लागया क्यों है उदे 11 ribs broke हो गया ठीक है उदे कट लागया lung switch and the wife shoulder fracture हो गया वदा brother मर गया ते वो बहुत ज्यादा मतलब की depressed हो गया सी पूरा ज्यदा depression चे चला गया कि आखिर मेरे नहीं क्यों हो आप सोचना लागया सी कि वो तसारी नहीं बदिया करता सिगा ठीक है ठीक है एंद जड़ा driver सी only one arm वो था एक हाथी सी सिर्फ ठीक है बट वो बहुत खुश देंदे सी कि इलेंद पर देंदे the mechanic hat जब मेकानिक सी पहला बच्चा become blind when he was accidentally hit with a burning lantern ठीक है एक burning lantern जल्दे हो यह जल्दे हो यह जल गया तो वो ब्लाइंड हो गया पूरा ठीक है बार में पढ़नागा he got third degree burn वो third degree तक चल गया सेगा पूरा तेर में हैगा the driver was suffering from tumor of bone जड़ा driver सी एक कता होदे one arm नी सी दूसरी को लो tumor of bone ना सफर कर रहा सेगा इना कुश हों दे बहुत जुद भी बहुत खुश देंदे सेगे ठीक है सो फिर जाके डॉक्टर बर्नाद ने सिख्या कि सानों अपनी जिंदगी नों जीना चाहिदा है जो कुछ मिले होदे विच खोश रहो तो happy रहो सो लास्ट पॉइंट ही है according to dr. बर्नाद the business of living is the celebration of being alive यही है कि जो है उनों जीओ खोल के जीओ चीक है सो तुसी भी बात दो टेंशन नहीं लगना पेपरा दी जिद्धा है पेपर नों enjoy करो पेपर विच ताड़े बस रिवीज मतलों तुसी किन्नी त्यारी किती हो दी टेस्टिंग हों दी ताड़ी नहीं ताड़ी knowledge कोई नहीं दसाद है किन्नी है ताड़ी काभीलियत कोई न डाक्टर हरीश के पूरी है उस ताड़ा सेकेंड गदरी पार्टी वास फांड़ेड बाई पंजाबी इंडियन आफ यूसे एंड कनेड़ा थर्ड दा मेन मेंबर्स वर बाबा सोहन सोहन सिंग पक्ना बाबा च्राबबा एन वीजी पिंगले जार को तन उच्छे जांदे क रिटर्न टू पंजाब वेन वर्लड वार वन ब्रोक आउट ठीक है शिक्स पॉइंट टू पनीश फ्रीडम फाइटर्स बीटिस गोवर्मेंट बिल्डे स्पेशल जेल इन अंडमान एन निकोबार अंडमान निकोबार बेचे उनाने एक जेल बनाया जिसनों की किस नाम न काला पानी जेल होर के रिए नाम नाल जाने जाना दा डैविल्स आइलेंड दिनाल एट सेलोरा जेल वाज ओपन इन 1906 ठीक है 1906 वेच ओपन होया सेगा उस तो बाद नेक्स्ट एगा कि दो फर्स्ट ग्रोप ऑफ गदरी वाज ब्राट टू दा जेल इन 1915 ठीक है तो 1906 वे ऑचिशन यानि के 9 साल बाद सदे गदरी पार्टीस नो थे दांखर किता गया कया मतलब ले जाया गया जेल किता गया तो नेक्स्ट अबगा दा FOODS & WEATHER कॉंड़ नेक्स्ट एगा दा FOODS-ADA हो दे सीक बीमार पेंदे ने वैठ सी The superintendent of jail was David Barry कौन सीगा superintendent David Barry सी and chief commissioner कौन सी jail दा मूरे जाद रिखो दोनों question आसा देया David Barry सीगा superintendent and chief commissioner कौन सी मूरे सीगा चौध माँ on the oil mill कोलू जे नो केंदेया had to extract 30 pound of coconut oil every day कदे तुसी जाया होते जंगिया जादी उते दानों सारे example बनाएगे कोलू बेच जना उनानों तेल कडवाया जानदा से का coconut था every day ठीके किनना 30 pound वाव उस्वा फिक्टी ने गा prisoners were given 30 lashes of if produce was less जे ओ काट 30 pounds तो काट oil produce कारदा से उननों 30 lashes कोड़े मारे जानदे से गे यार उननों की केंदे या लेशेस नो कोरे मारना हाँ कोरे मारते से के चीक है हमें भी उस्वा देखो सोलमा डैविड बैरी एन मूरे वर नोन ऐस दा बुच्चर और सन अफ सेतान तेक है सेतान जादर के भी कोश्च नाना है कि वू वस नोन ऐस बुच्चर और सन अफ सेतान डैविड बैरी एन मूरे दोनों जेड़े से के सुपरेंडेंड और चीफ कमिशनर दोननों थे था बुच्चर और सन अफ सेतान कहाँ जाना से के या चिक है अठारमा पाइंड ही वस कन्वेक्ट इन एलिपूर कॉंस्परेसी केस 19 दे नेम ओफ वीडी शंकरा ब्रदर्स वाज गनेश शंकरा 20 कहर सिंग वस 62 यर्स ओल्ड ठीक है एंड नानी गोपाल हंगर स्ट्राइक लास्टेड फो 72 डेज मेबी जड़ा कहर सिंगा ना 72 यर्स अब तो ओल्ड एही सिगा ठीक है सुजाद रखियो उस दो बाद ज़ा स्ट्राइक चल लेए से 72 डेज तक चल लेए सिगा एंड लास्ट है गा दा पॉलिटिकल प्रिजनर्स फेस टॉर्चर बाइदा शिंगिंग वंदे मात्रम एन गुर्बानी गारेस से और दो न टॉर्चर किता गया सो फाइली ताटा फॉर्स बुक कंप्लीट ओ चुका है ठीक है सो नेक्स्ट आपका करते हैं एक नेक्स्ट वीडियो बिच करांगे कि वीडियो बहुत लंबी बन गें उनमें को डाटा भी नहीं बचना कि पता नहीं सो कीप लानिंग कीप स्माइलिंग